Ayodhya में ram mandir उद्घाटन से पहले हुआ चमत्कार, रामायण से जुड़ा ये करिश्मा देख सब कर रहे नमस्कार। त्रेता युग से स्वयं चलकर आए राम भक्त, हर तरफ हो रही है उन्हीं की बात। क्या अब अयोध्या से होने वाली है राम राज्य की शुरुआत? नमस्कार दोस्तों, जय सिया राम। त्रेता युग में भगवान श्री राम ने दानवों का नाश कर धर्म को जीत दिलाई थी और समाज में बुराई पर अच्छे की जीत का भी संदेश दिया था। सच्चाई को कोई कितना भी छुपा ले, वह एक ना एक दिन सामने आती जरूर है। जी हाँ दोस्तों, लोग राम सेतु के प्रमाण मांगते आए हैं और रामायण महाभारत को मात्र काल्पनिक ग्रंथ बताते हैं। उनके मुंह पर एक करारा तमाचा लग चुका है, क्योंकि त्रेता युग से स्वयं चलकर आए हैं राम भक्त। अपने कानों पर आपको भले ही विश्वास ना हो रहा हो, लेकिन ये सच है। अयोध्या में ram mandir के उद्घाटन का अद्भुत नजारा देखने के लिए त्रेता युग से राम भक्त पधारे हैं, जिन्हें देखकर राम भक्तों में खुशी की लहर दौड़ गई है। तो वहीं कुछ लोगों की रातों की नींद भी उड़ चुकी है। कौन है वो राम भक्त जो त्रेता युग के बाद अब पधारे हैं और क्या है ये पूरी कहानी बताएंगे आज की हमारे इस वीडियो में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। अयोध्या में ram mandir के उद्घाटन के लिए अब ज्यादा दिन नहीं बचे हैं, तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। 22 जनवरी को पूरे प्राण प्रतिष्ठान के साथ अयोध्या में ram mandir का उद्घाटन कार्यक्रम होगा, जिसमें पीएम नरेंद्र मोदी से लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ और राजनीतिक, खेल, सिनेमा, उद्योग, हर क्षेत्र से सेलिब्रिटीज आने वाले हैं। नरेंद्र मोदी अयोध्या में बने भव्य ram mandir का उद्घाटन करेंगे। अयोध्या को दुल्हन सा सजाया जाएगा और सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए जाएंगे। अयोध्या में बने ram mandir की खुशी पूरे देश को है। हर एक व्यक्ति 22 जनवरी का इंतजार कर रहा है। हालांकि 22 जनवरी तक कोई भी आम नागरिक सुरक्षा कारणों से अयोध्या के ram mandir के दर्शन नहीं कर सकता है, लेकिन 22 जनवरी को पूरे विधि विधान से भगवान श्री राम के श्री राम जन्मभूमि मंदिर में स्थापित होने के बाद आम नागरिकों के लिए भी मंदिर के द्वार खोले जाएंगे। आपको बता दें कि ram mandir के भव्य उद्घाटन का इंतजार सिर्फ देश के हिंदुओं को ही नहीं बल्कि भारत में रहने वाले कुछ सेकुलर मुसलमानों को भी भगवान श्री राम के इस भव्य मंदिर के उद्घाटन का इंतजार है। कोई पैदल अयोध्या जा रहा है भगवान श्री राम के दर्शन करने, तो कोई मंदिर के निर्माण के लिए लाखों रुपए दान दे रहा है। देश के कुछ मुसलमानों ने इस ram mandir को दिल से स्वीकारा है और अयोध्या में ram mandir के बनने पर खुशी भी जाहिर की है। दोस्तों, एक तरफ देश के कुछ मुसलमान हैं जो भगवान श्री राम के आने का दिल खोलकर स्वागत कर रहे हैं, तो वहीं देश में कुछ हिंदू ऐसे भी हैं जो आज भी भगवान श्री राम को एक काल्पनिक पात्र मानते हैं। न सिर्फ भगवान श्री राम को बल्कि भगवान श्री कृष्ण को भी कुछ लोग लोक कथाओं का पात्र ही मानते हैं। उन्हें इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता कि रामायण और महाभारत हमारे इतिहास का एक अटूट भाग है, लेकिन वो कहते हैं कि सच्चाई को कितना भी झुटलाने की कोशिश करो वो बार बार आपके सामने हकीकत बनकर आती ही रहती है। ऐसा ही एक नजारा देखने को मिला है ayodhya में, जहां भगवान श्री राम के सबूत देने के लिए स्वयं राम भक्त पधारे हैं। वो राम भक्त जिन्होंने भगवान श्री राम को दुष्ट रावण के बारे में बताया था, जिन्होंने माता सीता को दुष्ट रावण से छुड़ाने की कोशिश में अपने एक पंख का बलिदान कर दिया था। जी हां, हम यहां बात कर रहे हैं jatayu जी की, जिन्होंने रामायण में माता सीता को दुष्ट रावण से बचाने के लिए युद्ध किया था और इस युद्ध में वह गंभीर रूप से घायल हो गए थे, फिर अपने प्राण त्याग दिए थे। दोस्तों, आपको बता दें कि 22 जनवरी को ayodhya में भगवान श्री ram mandir का भव्य उद्घाटन होना है। उससे पहले jatayu जैसा दिखाई देने वाला एक पक्षी मिला है, जिसकी तस्वीरें और वीडियोज सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही हैं। आपको बता दें कि jatayu जैसा दिखने वाले इस पक्षी को सब गिद्ध बता रहे हैं और बताया जा रहा है कि यह गिद्ध कोई और नहीं बल्कि रामायण के jatayu ही हैं और उनके वंशज हैं। ayodhya में ram mandir के उद्घाटन से पहले jatayu का दिखना किसी चमत्कार से कम नहीं है। लोगों का मानना है कि ayodhya में बने ram mandir के दर्शन करने के लिए jatayu स्वयं आए हैं, वरना ऐसे गिद्ध का यूं मैदान में आना काफी मुश्किल माना जाता है। आपको बता दें कि jatayu जैसा दिखने वाला ये पक्षी ayodhya से महज 200 किलोमीटर दूर कानपुर में इस गिद्ध को देखा गया है। जब से लोगों ने jatayu जैसे दिखने वाले इस गिद्ध को देखा है, हर तरफ इन्हीं की बात हो रही है। आपको बता दें कि ayodhya में भव्य ram mandir के उद्घाटन से पहले गिद्धों का एक झुंड का वीडियो खूब वायरल हुआ था, जो हिमालय से विलुप्त गिद्धों की प्रजाति है। वो कानपुर में पाया गया ये गिद्ध भी हिमालय की विलुप्त प्रजाति का ही गिद्ध है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि प्रजाति कई सालों से विलुप्त हो गई थी, वह अचानक से कैसे प्रकट हो गई, वो भी ayodhya में ram mandir के उद्घाटन से ठीक पहले। कई लोगों का मानना है कि यह गिद्ध नहीं बल्कि रामायण में दिखाए गए jatayu जी के ही वंशज हैं, जो भगवान राम के दर्शन करने के लिए प्रकट हुए हैं। अचानक से प्रकट हुए इन गिद्धों के आने और विलुप्त होने की कहानी ने वैज्ञानिकों को भी हैरानी में डाल दिया है। दोस्तों, हिंदू धर्म में भगवान विष्णु जी के कई अवतारों का वर्णन मिलता है। भगवान श्री राम त्रेता युग में और भगवान श्री कृष्ण द्वापर युग में भगवान विष्णु के ही दो अलग अलग अवतार थे। हमारे धार्मिक ग्रंथ इस बात का सबूत पेश करते हैं कि ये सभी अवतार किसी मनुष्य की कल्पना के जन्मे पात्र नहीं है, बल्कि इस धरती पर इस सुनहरे दौर को उन्होंने जिया भी है। ऐसे कई प्रमाण हमें आज भी मिलते हैं जिसने रामायण और महाभारत की झलक को सही साबित किया है। महाभारत से जुड़े अवशेष आज भी आपको मिलते हैं। वहीं jatayu जैसे पक्षी का दिखना भी इस बात का सबूत है कि रामायण में बताया गया jatayu और आज के ये गिद्ध एक ही प्रजाति के प्राणी हैं। इसके अलावा राम सेतु और एक ऐसे पत्थर का होना जो राम का नाम लिखते ही पानी में तैरने लगते हैं, ये सारी बातें ये बताती हैं कि हमारे ग्रंथों में लिखी एक एक बात सच है। ayodhya में ram mandir के उद्घाटन से पहले jatayu जैसे दिखने वाले गिद्ध की तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुई हैं और लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं भी देनी शुरू कर दी हैं।
Look users ने लिखा है कि जटायु महाराज खुद आए हैं ram mandir के भव्य उद्घाटन के दौरान इसके साक्षी बनने। कुछ यूजर्स लिखते हैं कि भगवान श्री राम के आने की खबर सबसे पहले पक्षियों को ही मिलती है। दोस्तों, अयोध्या में 22 जनवरी के दिन ram mandir का उद्घाटन करना है, जिसे लेकर पूरे देश में खुशी का माहौल है और एक बार फिर से दिवाली मनाए जाने की तैयारियां शुरू की जा रही हैं। जटायु जैसा दिखने वाला गिद्ध वन विभाग की टीम के हवाले कर दिया गया है और अब उसको लेकर रिसर्च शुरू कर दी जा चुकी है। दोस्तों, लोगों की आस्था है कि भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के उद्घाटन से ठीक पहले जटायु का दिखना एक अच्छा संकेत है। लोग कह रहे हैं कि अयोध्या में राम आ चुके हैं और अब राम राज्य की शुरुआत हो चुकी है। दोस्तों, अयोध्या में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के भव्य उद्घाटन के साथ ही सालों का राम भक्तों का इंतजार भी खत्म होने वाला है। आखिरकार अयोध्या में ram mandir बन ही गया। ram mandir के बनने की खुशी पूरे देश को है और इस दिन को पूरा देश पर्व की तरह मनाने वाला है। नया साल इतने शानदार तरीके से शायद ही पहले कभी शुरू हुआ हो। इस नए साल में एक नहीं दो दो खुशखबरी भारत को सुनने को मिली है। जी हां, पहले अयोध्या में ram mandir के उद्घाटन की तो दूसरी एक मुस्लिम देश अबू धाबी में हिंदू मंदिर के उद्घाटन की। ये दोनों ही मंदिर हिंदुओं के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। आप इस खुशी में किस तरह शामिल होने वाले हैं बताइएगा जरूर। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Bye bye.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।